आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो क्वेश्चन क्या है, find the greatest value of x square into y cube where x y lie in the first quadrant on the line three x plus four y equal to five. यानी बेसिकली इसके कहने का मतलब ये कि एक्स वाई पॉजिटिव नंबर्स हैं। तो हमें किसकी ग्रेटेस्ट वैल्यू निकालनी है, एक्स स्क्वायर वाई क्यूब की, और क्या गिवन है three x plus four y equal to five. ठीक है, तो क्वेश्चन में यहाँ से समझ साफ साफ समझ में आ रहा है कि दो किसी नंबर्स का सम हमें ये दिया है और इसकी ग्रेटेस्ट वैल्यू निकालनी है। तो हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, A M greater than G M. लेकिन अब हमें ये देखना पड़ेगा A M greater than G M में कि हम क्या क्या नंबर्स में A M greater than G M use करें। अगर A M greater than G M हमें ऐसे यूज़ करना है कि जब हम ए एम लिखेंगे तो कुछ सम लिखेंगे तो वो जो सम है वो तो ये बन जाए, और जी एम में मल्टीप्लाई करेंगे तो जो भी मल्टीप्लाई करेंगे ना उसमें x की पावर टू और y की पावर थ्री है, तो सम ये बनाना है। तो अगर आप ऐसे सोचो, अगर मैं x, x और x लेता हूँ या फिर y, y, y और y इन नंबर्स में लगाता हूँ तो सम क्या आएगा, three x plus four y आ जाएगा। लेकिन जब आप प्रोडक्ट करोगे तो ये x क्यूब बनेगा और ये y की पावर फोर बनेगा। हमें क्या चाहिए, x स्क्वायर वाई क्यूब। तो बेसिकली अब क्वेश्चन ये है, थ्री एक्स को आपको दो में तोड़ना है, x की अगर दो टर्म होंगी तभी तो x का स्क्वायर आएगा, और फोर वाई को आपको तीन वाई के टर्म्स में तोड़ना है ताकि पावर थ्री आ जाए। तो अब क्वेश्चन क्या हो गया कि थ्री एक्स है, इसको हमें दो एक्स की टर्म में तोड़ना है, तो कैसे ब्रेक कर सकते हैं, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, three x by two, three x by two, और जो फोर वाई है इसको तीन वाई की टर्म में ब्रेक करना है, तो फोर वाई को तीन वाई की टर्म में कैसे ब्रेक करेंगे, four y by three, four y by three and four y by three. तो अब हम इन नंबर्स में A M greater than G M लगाते हैं। ठीक है, तो ए एम कितना होगा, three x by two plus three x by two plus four y by three plus four y by three plus four y by three divided by total number of term. Total number of terms कितनी है, one two three four five will be greater than equal to इन सब का प्रोडक्ट। तो सबसे पहले इन दोनों को प्रोडक्ट करेंगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा थ्री एक्स बाई टू का स्क्वायर, और इन तीनों का प्रोडक्ट करेंगे तो कितना आएगा, फोर वाई बाई थ्री का होल क्यूब, और इसकी पावर कितनी होगी, वन बाय फाइव। ठीक है, जी एम। तो देखो अब आगे क्या आ जाएगा, ये तो आपका क्या बन जाएगा, three x plus four y, इसकी वैल्यू कितनी क्वेश्चन में गिवन है, फाइव, तो ये क्या हो गया, five upon five one, one will be greater than, यहाँ पे क्या बन रहा है ये, इसमें से अगर आप इसको ऐसा लिखो, हमें सिर्फ क्या चाहिए, एक्स स्क्वायर वाई क्यूब, तो इसमें से सिर्फ आप एक्स स्क्वायर और वाई क्यूब को साथ में लिखो, बाकी टर्म्स को अलग लिखो। बाकी टर्म्स क्या बची, थ्री बाई टू का स्क्वायर और फोर बाय थ्री का, फोर बाय थ्री का क्यूब, और बाकी जो था x square into y cube, इसकी पावर वन बाय फाइव, ठीक है। अब एक काम करते हैं, यहाँ से दोनों side power one by five ले लेते हैं, तो वन की पावर फाइव वन, और यहाँ पे क्या बचेगा, पावर वन बाय फाइव हट जाएगी, ठीक है, into x square into y cube. तो हमें क्या चाहिए, एक्स स्क्वायर वाई क्यूब, तो इस पूरी टर्म को इधर भेज दे दो, यानी टू बाय थ्री बनेगा इधर आके, और ये क्या बनेगा, थ्री बाय फोर का whole cube will be greater than equal to x square y cube. हमें क्या निकालना है, एक्स स्क्वायर वाई क्यूब की ग्रेटेस्ट वैल्यू। तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, x square into y cube will be less than equal to this, और देखो ये क्या बन रहा है यहाँ पे, ये बन रहा है, ये हो जाएगा टू की पावर टू फोर, और ये होगा थ्री का स्क्वायर, और यहाँ पे क्या है थ्री का क्यूब, तो सिर्फ एक थ्री ऊपर बचा, और ये क्या है फोर का क्यूब। तो ये क्या हो गया, x square y cube will be less than equal to, एक फोर से एक फोर कैंसिल हुआ, थ्री बाय सिक्सटीन। तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्वेश्चन में पूछी थी, कितनी आ गई, थ्री बाय सिक्सटीन। तो ये क्वेश्चन समझ में आया। सोचने वाली बात यही थी, यहाँ पे थी कि किन नंबर्स में m ग्रेटर देन जी एम लगाएं ताकि सम ये बन जाए और प्रोडक्ट ये बन जाए, मतलब प्रोडक्ट में x की पावर टू वाई की पावर थ्री आए।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।